इस बच्चों, इस क्वेश्चन में एक एयर बबल है, ग्लास स्लैब के अंदर फंसा हुआ है, उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है 1.5 ग्लास स्लैब का। आपको वो दिखाई देता है 5 सेंटीमीटर डीप जब आप एक साइड सरफेस से देखते हो और 3 सेंटीमीटर डीप जब आपको उसको ऑपोजिट फेस से जाके देखते हो। आपको क्या निकालना है? थिकनेस निकालनी है स्लैब की, यानी कि ये डायग्राम में देखो लेंथ नहीं निकालनी, हाइट नहीं निकालनी, आपको इसकी ब्रेड्थ निकालनी, कितनी चौड़ी है ये स्लैब। तो एक साइड से देखो, फिर दूसरी साइड से जाके देखो ऑपोजिट फेस से, तो हमको क्या आ जाएगी रियल डेप्थ निकालने के लिए हम क्या करेंगे, अपरेंट डेप्थ का मतलब है जितने दूर आपको दिखाई दे रहा है वो एयर बबल, उसको मल्टीप्लाई करने पड़ेगा आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से, है ना, क्योंकि रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम में जा रही है लाइट। तो रियल डेप्थ आ गई 7.5 सेंटीमीटर। हम्म, और जो दूसरी साइड से देखा तो 3 सेंटीमीटर पे दिखाई दे रहा है, तो जब मल्टीप्लाई करोगे तो रियल डेप्थ आएगी 4.5। इन दोनों का टोटल होता है 12 सेंटीमीटर। इसका मतलब सी ऑप्शन करेक्ट है, स्लैब 12 सेंटीमीटर मोटी।